नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर padtal duniya bhar ki. रूस, ukraine, NATO, अमेरिका और पूरी दुनिया 24 फरवरी से लेकर मई 19 तक जो पूरा का पूरा हिसाब है, विश्व कूटनीति है, यह चकरघिन्नी बन गई है। एक के बाद एक तमाम देश अपना स्टैंड बदल रहे हैं, नए नए डेवलपमेंट्स हो रहे हैं। जिस तरह से sweden और finland ने खुद कहा कि वह नेटो देश में शामिल होना चाहते हैं, आपको इस समय नक्शे पे दिखाई दे रहा होगा, दुनिया में 30 देश नेटो सदस्य हैं और नेटो में कोई भी और सदस्य आने के लिए जरूरी है कि ये 30 देश या तो रजामंदी दें या मौन स्वीकृति दें। अगर कोई विरोध करता है तो उनकी एंट्री नहीं हो सकती। ये जो पेचोखम अभी सामने आया है sweden और finland को लेकर, यह अभी तक किसी भी मिलिट्री या सैन्य गठबंधन से बाहर रहते थे, न्यूट्रल देशों के तौर पर थे, लेकिन जिस तरह से इन्होंने नेटो में जाने के लिए पूरी की रणनीति बनाई, उसमें तुर्की ने अपना अड़ंगा लगाया है। इस पूरे परिदृश्य पे हम बात करेंगे prabir purkayastha से। दुनिया की हलचल पर पैनी नजर, padtal duniya bhar ki। देखिए, जुड़िए ताकि मिले सही नजरिया जानने और खोजने का, समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और सात समंदर पार। आखिर हम हैं ग्लोबल सिटीजन। प्रबीर, ये जो नया घटनाक्रम है, पूरा जो विवाद चल रहा है, हमें दिखाई दे रहा था कि रूस, ukraine, NATO, अमेरिका, तमाम देश थे, उसमें sweden और finland जिस तरह से अब सामने आए, फिर तुर्की में आज उनकी बहुत अहम बैठक भी होनी थी, इन दोनों देशों के नुमाइंदों को वहां जाना था, लेकिन तुर्की ने साफ कह दिया कि भाई हम आपके लिए तैयार नहीं हैं, हमें बहुत सख्त रिजर्वेशन है। तो ये जो पूरा डेवलपमेंट है ये, और इन दोनों देशों को क्या बाध्य हुआ कि ये लोग नेटो के पक्ष में, नेटो में शामिल होने के लिए तैयार हुए?
देखिए, पहली बात तो ukraine रूस की जो लड़ाई की बात है उसको हमें इस परिप्रेक्ष्य देखना पड़ेगा कि ये नेटो एक्सपेंशन से जुड़ा हुआ है। नेटो एक्सपेंशन में पहले भी जॉर्जिया लेके रूस ने अपना आपत्ति जताई थी। उस वक्त भी एक छोटा सा जंग हुआ था जिसपे रूस वहाँ अपने सेना भेजे थे और वहाँ पर कुछ दो एनक्लेव्स थे जिस पे रूसी लोग काफ़ी, जो रूस से ज्वाइन करना चाहते लोग थे, उनका उन्होंने प्रोटेक्शन किया था। अब दूसरा सवाल है ukraine को लेके, जिसपे वो नेटो के अंदर न जाए, ये रूस का डिमांड था जो उन्होंने अमेरिका से पेश किया था, नेटो से पेश किया था। दोनों ने कहा कि ये आपकी कोई अधिकार नहीं है, हमारी मर्जी के हिसाब से होगा, ukraine के मर्जी से होगा, ये आपके इसमें दखलंदाजी करने की ज़रूरत नहीं है, इनकार कर दिया था। तभी लोगों ने कहा था अगर 30 देशों जिसकी आप बात कर रहे हैं नेटो में, एक देश भी कहता ukraine को इस वक्त नेटो ज्वाइन करने की बात हम न करें तो शायद ukraine की ये लड़ाई नहीं होती होती नहीं, क्योंकि मुख्य मुख्य डिमांड जो रूस की थी कि ukraine नेटो ज्वाइन ना करे।
ये स्थिति होती ही नहीं जो युद्ध हमें दिखाई दे रहा है।
और जब जंग शुरू हुआ तो उस वक्त भी ज़ेलेंस्की के साथ जो बातचीत हुई थी बेलारूस में, मुख्य डिमांड यही था कि अब ukraine जो है नेटो में ज्वाइन ना करे, क्योंकि नहीं तो जैसे रोमानिया पोलैंड में उनकी इस वक्त रॉकेट्स मिसाइल्स हैं, तो वो रॉकेट्स मिसाइल्स हमारी बॉर्डर तक ukraine में आएंगे तो हमारा मॉस्को से उसकी दूरी सिर्फ पाँच सात मिनट की है, इसको देखते हुए उसको हम मंजूर नहीं करेंगे। ये उनका कहना था और नेटो से यही बातचीत वो करना चाहते थे। उस वक्त इन तीन तीस तीस देशों से में से कोई भी देश ये नहीं कहा कि हम ukraine को इस वक्त कहते ना करें ज्वाइन, जो इस वक्त जो इस वक्त तुर्की ने कहा।
जो अभी तुर्की ने कहा sweden और finland को लेकर,
तो पहली बार एक नेटो देश ने ये कहा कि इस वक्त ना करे, हमारी इसमें सख्त ऑपोजिशन है, विरोध करते हैं। एक देश भी, फ्रांस हो जर्मनी हो, जिनकी एक्चुअली बहुत बड़ा इकोनॉमिक स्टेक्स है कि रूस के साथ ये जंग ना चले, तो उन्होंने उस इस बात को कहने से इनकार कर दिया था। लगातार तीन महीने तक रूस कहता रहा, नेटो से बात की, ईयू के देशों से बात की, अमेरिका से बात की, सबने जो है ये तो चुप्पी साध ली, ये तो कहा ये नहीं हो सकता। इस वक्त अगर finland अगर वो कहता है ज्वाइन करते हैं, तो देखिए sweden एक हिसाब से नेटो में है, ऑफिशियली नहीं है, पर हाँ
जो हमें नक्शे में दिखाई भी दे रहा है कि बिल्कुल बगल में ही है,
नहीं, बगल में तो finland ज़्यादा है। sweden का है कि वो मिलिट्री एक्सरसाइजेस में, ब्लैक सी के अंदर एक्सरसाइज वगैरह चीज़ों में इसमें शामिल बहुत दिन से हो रहा है। तो नेटो का एक ऑफिशियल सदस्य तो नहीं है, पर परोक्ष रूप परोक्ष रूप में वो उसका आ, साथ साथ है।
उनके साथ वो एक्सरसाइजेस, मिलिट्री एक्सरसाइजेस में है।
उसका कोई रूस से बॉर्डर नहीं है। अगर finland का देखें तो उससे 1948 में एक संधि हुई है, चुक्ति हुई है रूस के साथ कि सोवियत यूनियन उस वक्त थी, तो वो सोवियत संघ उस वक्त थी कि हम न्यूट्रल रहेंगे, और इस न्यूट्रलिटी की वजह से उस 1350 किलोमीटर की जो बॉर्डर है finland की रूस के बीच में, उसमें मिलिट्राइजेशन नहीं है।
उस समय सोवियत संघ।
पर अगर वो उधर जाते हैं तो रूस बाकायदा वहाँ पर उसको मिलिट्राइज करना पड़ेगा कि नेटो की घर पे अगर वो बुलाता है finland तो इसका रिस्पॉन्स भी वही होगा। और 48 के चुक्ति से जो पैक्ट है उससे उनको हटना पड़ेगा, वो जो अभी तक नहीं किए। तो इंटरनेशनल रूप में ये इलीगल है कि आपके साथ एक न्यूट्रलिटी की आपने एक पैक्ट है, समझौता कर रखा, आप कह रहे हैं कि मिलिट्री पैक्ट में हम ज्वाइन करेंगे।
एक समझौता कर रखा है,
तो ये जो चीज़ें हैं, एक दोहरापन, दोगलापन जो finland की है, तो ये ये भी देखने की इस वक्त ज़रूरत है कि वो उस रूस की उस पैक्ट से वो इन हटे नहीं अभी तक अभी तक बाहर नहीं आए, पर वो मिलिट्री पैक्ट में ज्वाइन करना चाहते जो उसके न्यूट्रलिटी के खिलाफ है।
अभी तक बाहर नहीं आए,
तो इस वक्त जब जंग चल रहा है ukraine की नेटो में शामिल होने के लिए, उस वक्त ये दो देश अगर शामिल होना चाहे तो एक हिसाब से नेटो का जो जो नज़रिया है कि रूस को कैसे घेरे, रूस को कैसे वीकन करे, ukraine की लड़ाई में रूस को और भी कैसे कमज़ोर किया जा सकता है, उसको अस्त्र दिया जाए, उसको और भी रसद पहुंचाया जाए, ये सब जंग की जो कार्रवाई चल रही है, पहली बार हमको देखने को मिल रहा है कि एक देश नेटो के अंदर अपने वजह से, कुछ और वजह से ये कह रहे हैं कि इस वक्त अगर आप बेट मेंबर बनना चाहते, ये हम नहीं सही सही नहीं समझते।
खुल के बोल रहे हैं
देखते हैं इसका क्या होता है।
जी।
क्या एर्दोगान इससे अपना और भी कुछ उल्लू सीधा करना चाहते हैं, ये नहीं मालूम हमें।
हाँ, क्योंकि उन्होंने कहा है कि वो टेररिस्ट संगठनों को, जिसमें कुर्दिश जो बड़े पैमाने पर वहाँ पर हैं finland में और यहाँ पर, उसको एक बहुत बड़ा मुद्दा बनाया है कि जब तक उस पर स्टैंड नहीं क्लियर करते तब तक हम नेटो पे बात नहीं करते।
तो
तो ऐसा लगता है कुछ वो बार्गेन भी करने की कोशिश है।
बार्गेन भी कर सकते हैं, वो रूस के साथ भी बार्गेन कर सकते हैं। क्या करेंगे एर्दोगान वो अलग बात है, पर एर्दोगान नेटो में एक ऐसा देश है जो व्यक्ति है तुर्की, जो जिसका दोनों तरफ से, दोनों तरफ वो कह रहे हैं और वो कहाँ है, कहाँ जाएंगे, किस इशू पे, वो साफ नहीं है।
तुर्की जी,
तो ये देखते हुए तुर्की क्या करता है वो अलग बात है, पर उसके साथ साथ ये भी बात है कि ये जंग के लिए, भविष्य के लिए इस वक्त finland और sweden को ज्वाइन करना जो है, ये नेटो का एक्सपेंशन का और एक पहलू होगा और इससे साफ हो जाएगा रूस के लिए कि उसको घेर कर उसको कमज़ोर करने का ये पूरा पूरा सिलसिला है।
पूरा का पूरा और सिलसिला शुरू हो जाएगा।
और इस वक्त एक फ़ोन भी किया था उस दिन ऑस्टिन ने, उनका डिफेंस सेक्रेटरी ने शोइगु के साथ बात किया, जो कि डिफेंस मिनिस्टर है रूस के, और उसमें सीज फायर की भी बात की। तो ये चीज़ें, एक नेटो का एक्सपेंशन, एक और आप कह रहे हैं सीज फायर भी करनी चाहिए, ये एक क्या इसकी रणनीति है अमेरिका का, वो भी समझ में नहीं आ रहा है।
जी
तो अभी भी देखना पड़ेगा किस दिशा में जाता है, तुर्की क्या करता है।
जी, तो एक बात तो बहुत साफ हो गई फिलहाल कि तुर्की ने जो स्टैंड लिया, लेकिन इन दोनों देशों ने जो स्टैंड लिया उससे लगता है कि नेटो का जो एक्सपेंशन का ड्रीम है, जो सपना है, उसमें वो अलग-अलग देशों को आगे पीछे कर रहे हैं। और finland और sweden का ये जो मूव है, ये जो कदम था, इस दिशा में बढ़ा हुआ हमें दिखाई दे रहा है। अब हम चलते हैं फ़िलिस्तीन की तरफ। फ़िलिस्तीन में एक जो बहुत बहादुर महिला पत्रकार जो पिछले 25 सालों से वहाँ पर रिपोर्ट कर रही थी, अमेरिका की नागरिक थी वो, लेकिन फ़िलिस्तीन मूल निवासी थी वो, शीरीन अबू अखला, उनकी जिस तरह से हत्या हुई, जिस तरह से निर्मम हत्या जिसको वीडियो में भी कैप्चर किया गया, और ये भी सामने आया, दुनिया ने देखा कि जो आसपास और पत्रकार खड़े थे वो लगातार चिल्ला भी रहे थे कि हम प्रेस से हैं, हम मीडिया से हैं, हमें आप हमला ना करिए, लेकिन इजरायली सेना ने सीधे माथे पर गोली चलाई और वह वहां शहीद हो गई। इसने एक बहुत बड़े हंगामे को पैदा किया, बहुत बड़ा सवाल पैदा किया, जो इज़राइल लगातार फ़िलिस्तीन की से पूरी जनता के ऊपर हमला करता रहा है, जब मन आता है जिस तरह से उसे निशाने पर लेता है। और संभवतः यही वजह है हमें दिखाई दिया कि पहली बार इतने बड़े पैमाने पे दबाव बना कि इज़राइल ने जो पहले कहा था उससे थोड़ा सा पीछे हटके उन्होंने इस पूरे प्रकरण पे पुनर्विचार करने की कोशिश की। लेकिन जिस तरह से शीरीन को निशाने पे लिया गया, जिस तरह से मौत के बाद भी उनकी डेड बॉडी के साथ जो पूरा का कफिन ले जा रहे हैं उनको दफनाने के लिए, उससे भी छेड़छाड़ करने की कोशिश की, तो उससे जो क्रूर चेहरा इज़राइल का लंबे समय से दुनिया देख रही है वह एक बार और जागृत होता है और बड़ा खौफ तारी होता है कि आप पहले तो मारते हैं, फिर दुखी जनता को शोक मनाने से भी वंचित करना चाहते हैं। ये जो पूरा का पूरा रोल रहा है और जिस तरह से मुद्दा बना है, इस मुद्दे ने क्या जो फ़िलिस्तीन की जनता की लड़ाई है उसको कुछ बल दिया है?
देखिए, पहली बात तो NewsClick की तरफ से हमें इस बात की बार बार कहना है कि ये प्रेस फ्रीडम पे एक अटैक है। ये सिर्फ फ़िलिस्तीनी न्यूज़ जर्नलिस्ट के ऊपर नहीं, पूरी दुनिया की प्रेस फ्रीडम पर अटैक है, क्योंकि इस तरह के घटनाओं को कवर करना जर्नलिस्ट का फ़र्ज़ है और वही काम वो कर रहे थे। इसीलिए शीरीन अखला को हम एक अपना सलाम करना चाहते हैं, वो श्रद्धांजलि देना चाहते हैं इस बहादुरी से, जिस बहादुरी से उन्होंने पिछले 25 साल फ़िलिस्तीन की चीज़ों को कवर किया।
श्रद्धांजलि देते हैं। जी
डुअल सिटीज़न थी, फ़िलिस्तीनी भी थी, अमेरिकन सिटीज़न भी थी, तो ये एक काबिल तारीफ़ है। और अल जज़ीरा में वो काम करती थी, अल जज़ीरा में इस चीज़ को काफ़ी उठाया है। तो ये तो पहली बात NewsClick की तरफ से हम करना कहना चाहते हैं। दूसरी बात जो आप कह रहे हैं कि ये घटना होने के बाद जब उसकी उनको गोली लगी माथे पे, इसके बाद आपने जो कहा, दृश्य हमारे दर्शकों के सामने है, आपने जो कहा कि इस प्रेस उस पर वेस्ट पहनी हुई थी, बुलेट प्रूफ वेस्ट थी, हेलमेट थी, उसको कान में गोली लगी और इसीलिए उनका मौत हो गई।
प्लस वेस्ट पहनी हुई थी जो हाँ,
तो ये israel ने तुरंत इसके बाद ये कहना चाहा कि जनीन में और एक घटना चल रही थी जिसमें फ़लस्तीनियों के साथ फ़िलिस्तीनियों के साथ उनकी झड़प हो रही थी, जिस पे भी गोली चली थी दोनों तरफ। तो वो कहा कि वही गोली जो है इनको लगी है, फ़िलिस्तीनी किसी ने उनको मारा है, हमारी गोली नहीं है। पहली बात तो इनकार करने की कोशिश किया। बेथसलेम जो एक बहुत मशहूर सिविल लिबर्टी संगठन है, israel में उनका हेडक्वार्टर्स है, उन्होंने इस घटना का छानबीन की और उनकी तस्वीर है जो उन्होंने बाकायदा लोगों को सामने रखा है, लोगों के सामने रखा है कि ये तस्वीर देखिए, साफ है कि यहाँ जो जनीन की झड़प की बात चल रही थी वो यहाँ पर है और गोली लगी है उनको यहाँ पे। तो ये दोनों जगह की फासला काफ़ी है और इसके साथ साथ बीच में बहुत सारे स्ट्रक्चर्स है जिसको छेद बना के गोली वहाँ जा नहीं सक जा नहीं सकती।
नहीं जा सकती है।
तो ये इस घटना से उसका कोई संबंध नहीं है जो कि israel कहना चाहता था, जिसका उन्होंने एक वीडियो भी दिखाया था, देखिए यहाँ पर झड़प हो रही थी, यहाँ पर फ़िलिस्तीनियों ने गोली चलाई, इससे उनकी मौत हो गई। तो इसके बाद जो है तीन दिन बाद या चार दिन बाद उन्होंने फिर कबूल किया, नहीं ये लगता इस घटना से नहीं है, हो सकता हो सकता ये नहीं कहा हमने किया है, हो सकता हमारी किसी सोल्जर्स की गोली उन पे लगी है, क्योंकि और भी झड़पें चल रही थी जहाँ पर गोली चलाई गई थी, हो सकता उसमें से गोली लगाए, इतना स्वीकार किया। पर आपने जो और जो बताया कि जो बहुत दर्दनाक दृश्य है कि उनकी कॉफिन पे जिस तरह से हमला हुआ, इसीलिए कि वो फ़िलिस्तीनी फ्लैग से ढका हुआ था।
जी।
और फ़िलिस्तीनी फ्लैग, हालांकि फ़िलिस्तीन की अस्तित्व है, उसकी यूनाइटेड नेशंस की उसमें मेंबर है इस वक्त, उनको पैक्ट हुआ है कि फ़िलिस्तीन देश की एक आज़ादी मिलेगी, जो पूरी तरह से कभी पालित नहीं किया, पारित नहीं किया किया है, पर उसकी एग्जिस्टेंस ऑफिशियली तो israel रिकग्नाइज करता है।
जी।
तो उस फ़िलिस्तीनी फ्लैग से क्योंकि वो ढका हुआ था, कफिन ढका हुआ था, तो उसको उतारना, और उसकी दृश्य भी साफ है, उसको उतारने के वजह से ये चीज़ें हुई है कि फ़िलिस्तीनी, फ़िलिस्तीन आज़ाद फ़िलिस्तीन के स्लोगन और उसकी कफिन पे फ़िलिस्तीन की फ्लैग हो, ये इजरायली सोल्जर्स को बर्दाश्त नहीं था।
कफन ढका हुआ था उनका। जी।
उन्होंने भी कोशिश किया कहना कि वो पत्थर फेंक रहे थे, पर वो भी साफ है, झूठ है।
क्योंकि सारा वीडियो सामने आया ही, पूरी दुनिया ने देखा भी उसको,
तो झूठ भी देखा है, कितनी कितनी बड़ी झूठ के, और ये israel की लगातार होती रही है कि जब भी ऐसे चीज़ें होती है सरासर झूठ कहना और कहना कि हमने अपना इन्वेस्टिगेशन करके ये पाया है। इस बार थोड़ी प्रॉब्लम हो गई कि एक तो अल जजीरा है, मामूली न्यूज़ संस्थान संस्थान नहीं है, और दूसरी बात वो अमेरिकन सिटीज़न भी है, तो अमेरिका को भी कुछ प्रेशर है कि इसके बारे में कुछ कहना कि थोड़ी थोड़ी सी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। पर हम जानते हैं अमेरिका भी इस तरह से नहीं आता फ़िलिस्तीनी, फ़िलिस्तीनी चाहे वो अमेरिकन सिटीज़न हो, इस पर नहीं आता।
जो कि बहुत बड़े पैमाने पे वो आया भी नहीं।
नॉट नॉट बहुत सारे फ़िलिस्तीनी अमेरिकन सिटीजन्स के पहले जो अत्याचार है उनके साथ, तो उसमें अमेरिका आवाज़ जो है बहुत थोड़ा सा उठाया भी होगा, पर बहुत उठाने को कोई सवाल ही नहीं है, क्योंकि पूरी तरह से इजरायली सरकार के साथ और इस तरह के फोर्सेस के साथ मिले हुए हैं, जिनका मुख्य काम यही है फ़िलिस्तीनियों को पूरी तरह से उनकी ज़मीन से निकाल के बाहर फेंक दिया जाए।
जी, और शायद इसमें जो वीडियोस भी रहे और जो फोटोज भी सामने आए उसको भी नकारना मुश्किल रहा होगा, और बड़े पैमाने पे जो देश और दुनिया में एक विरोध में आवाज़ें भी उठी, शायद इस वजह से भी israel को बैकफुट में जाना पड़ा होगा, क्योंकि अभी तक हालांकि हुआ कुछ नहीं, सारी चीज़ें सामने भी आई और जो हमने नक्शा भी दिखाया उससे भी साफ होता है कि वहाँ से वहाँ नहीं जा सकता। दूसरे पत्रकार भी सामने आए, खुलकर उन्होंने कहा कि हम तो बोल रहे थे कि हम प्रेस हैं, तब भी हमला हुआ।
देखिए, झूठ जो है हर बार आप कहते रहे और आम चर्चा से अगर निकाल देते हैं तो झूठ की जीत हो सकती है, और कई बार, बहुत बार, बहुत जगहों पे हम देखते हैं दुनिया में झूठ की जीत नहीं होगी, सिर्फ सत्य की जीत होगी, ये तो होता नहीं है। सवाल है किसके पास कितना मीडिया की पावर है। तो यहाँ पर इनके साथ प्रॉब्लम है, एक तो अल जजीरा की जर्नलिस्ट है, दूसरी अमेरिकन सिटीज़न है, तीसरा सबूत है। तो ये तीन लेके israel को थोड़ा सा बैकफुट पे है। पर आप देख लीजिएगा बहुत जल्दी ही ये आम अखबारों से ये खबर हट जाएगा, तब जो है उसका क्या होगा नहीं होगा, बोलेगा हमने एक इंक्वायरी कमेटी बैठाया, वेट कर रहे हैं, करते करते इतिहास की गर्भ में चला जाएगा, तब पता चलेगा कि क्या हुआ नहीं हुआ, सिर्फ जो है एक ऐतिहासिक फैक्ट बन के रह जाएगा।
जी। हम्म। जी।
पर सवाल ये है दुनिया के सामने बार बार ये चित्र आता है, बार बार गाज़ा पे जब अटैक हुआ तो ये चित्र आता है, गाज़ा के जो प्रोटेस्ट होते हैं इस पे चित्र आता है बॉर्डर्स पे।
जी। जी।
तो ये तो israel के ऊपर ये चार्ज तो बहुत दिन की है कि वो ह्यूमन राइट्स का पूरी तरह से बहिष्कार करता है, ख़त्म करता है।
पूरी तरह से बहिष् हाँ, खत्म करता है उसको।
और बेथसलम एक बहुत बड़ा संगठन है, और भी ऐसे संगठन फिलिस्तीनियों की है वहाँ पर, जिन जिन पर जिनका काम पे बहुत बड़ा अड़चन पैदा कर रहा है israel, ताकि वो इस तरह की चीज़ें नहीं बता पाए लोगों के सामने। अलहक करके उनके है, बहुत सारे और संगठन है।
जी जी जी।
तो कैसे इन चीज़ों को हम, जैसे हमारा संगठन है और दूसरे ऐसे संगठन, इन चित्रों को लोगों के सामने ला सकते हैं। अभी भी फ़िलिस्तीन एक पराधीन मुल्क है, उसको कैसे हम ला सकते हैं, उनकी आज़ादी की लड़ाई चल रही है, उसको कैसे लोगों के सामने ला सकते हैं, ये हम हमको सबको सोचना पड़ेगा, सबको इसका कोशिश करना पड़ेगा।
कोशिश, जी। जी। तो एक बात बहुत साफ है कि एक तरफ जब झूठ का बोलबाला है तब सच के साथ खड़ा होना, सच की बोलती हुई तस्वीरों को साझा करना, और यह काम हम अपने शो में लगातार करते रहे हैं। विश्व कूटनीति में सच, इंसानियत और अमन किस तरह से जिंदा रहे, मुख्य धारा में रहे, यह हमारी कोशिश है। देखते रहिए NewsClick, पड़ताल दुनिया भर की। शुक्रिया।